जय हिंद दोस्तों, welcome to my study channel A1 classes. जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है कि मैं पर्यावरण से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेके आया हूं, जो दोस्तों आपके UPET, UPTET, CTET, super TET और जितने भी दोस्तों आपके जैसे एम टेट हो गया, रीट हो गया, सभी एग्जाम में से दोस्तों कई बार पूछे गए हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा आपके आप इंपॉर्टेंट है एग्जाम ऑफ व्यू। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर नहीं हो पाएंगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, पर्यावरण की प्रमुखता के कितने घटक होते हैं दोस्तों? तो तीन घटक होते हैं, एक भौतिक घटक, अजैविक घटक और जैविक संगठक तथा ऊर्जा संगठक। भौतिक या अजैविक घटक, जैविक संगठक तथा ऊर्जा संगठक। अगला प्रश्न है, आदि मानव की भौतिक पर्यावरण की कार्यात्मकता में भूमिका किस प्रकार की थी? तो पाता तथा दाता। क्या थी? रिसीवर एंड कंट्रीब्यूटर्स। ठीक है, अगला प्रश्न है, कौन सा मानव पर्यावरण का विध्वंसक माना जाता है? तो कौन सा मानव? तो प्रौद्योगिकी मानव। अगला प्रश्न है, कौन सी विधा ने मानव को सामूहिक जीवन प्रदान किया? तो ये पशुपालन। खेती की सर्वाधिक पुरातन प्रणाली है तो कौन है? झूम कृषि। क्या भी? झूम कृषि। विश्व तथा भारत में आज भी झूम या स्थानांतरण कृषि कहाँ पर प्रचलित है? तो ये दोस्तों कहाँ पर प्रचलित है? तो ये प्रचलित है दक्षिणी एवं दक्षिण एवं दक्षिणी पूर्वो एशिया एवं पूर्वोत्तर भारत में। मानव भूगोल के जन्मदाता की संज्ञा किसे प्रदान की गई? तो ये फ्रेडरिक रेटजल को, फ्रेडरिक रेटजल। नेक्स्ट है, मनुष्य के लिए सर्वाधिक कार्यक्षम तापमान तथा आर्द्रता कितनी होती है? तो दोस्तों 25 डिग्री सेल्सियस इसकी जो दोस्तों तापमान होता है और आर्द्रता होती है 60%। अगला प्रश्न है आपका, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ हुई? तो दोस्तों औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम इंग्लैंड में हुई थी। पर्यावरणीय समस्याओं का प्रादुर्भाव कब से प्रारंभ हुआ? तो ये दोस्तों औद्योगिक क्रांति एवं आर्थिक निश्चयवाद से हुआ। अपक्षय कैसी प्रक्रिया है? तो दोस्तों जो अपक्षय है कैसी है? तो भूमि की प्रक्रिया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोलॉजिकल दशक मनाया गया तो कब मनाया गया था भैया? तो ये 1965 एवं से 1974 तक दोस्तों मनाया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ओजोन स्तर के चरण का पता सर्वप्रथम किसके द्वारा लगाया गया था? तो ये दोस्तों जोसेफ फरमैन के द्वारा लगाया गया था। 1985 के जोसेफ फरमैन कहाँ के थे दोस्तों? तो ये इंग्लैंड के थे। नेक्स्ट है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बाद ओजोन स्तर का दूसरा प्रमुख विध्वंसक कौन सा यौगिक है? तो ये दोस्तों नाइट्रोजन ऑक्साइड। कौन सा है? Nitrogen oxide. अगला प्रश्न है आपका, भूमिगत जल के दोहन के कारण संसार का कौन सा शहर सर्वाधिक प्रभावित हुआ? तो ये दोस्तों बुकलिन यानी यूएसए, यूएसए में एक शहर है दोस्तों बुकलिन, ये भूमिगत जल के दोहन के कारण सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था। अगला प्रश्न है, मेघ बीजन में किन यौगिकों का प्रयोग किया जाता है? तो ये ठोस कार्बन डाइऑक्साइड एवं आयोडीन के यौगिक का। अगला प्रश्न है, अपने स्थान पर सेलो तथा रिगोलिस आवरण प्रस्तर के विघटन तथा वियोजन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों अपक्षय। अपक्षय किसे कहते हैं दोस्तों? तो अपने स्थान पर सेलो तथा रिगोलिथ के विघटन तथा वियोजन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अपक्षय कहते हैं। अगला प्रश्न है आपका, अपने हिमालय के सहारे बजे तथा फैले हुए भारतीय नगरों में भूमिवाह एवं भूस्खलन का प्रमुख कारण क्या है? तो ये दोस्तों आपका है मनुष्य की क्रियाओं द्वारा पहाड़ी ढाल के ऊपर ऊपरी भाग में समय स्थित की दशा की विक्षुब्धता एवं ढाल विनाश। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपके एग्जाम में से कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है, दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका का नरक किस नदी को कहा जाता है? तो ये टेनेसी नदी को। दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका का नरक किस नदी को कहा जाता है भाई? तो ये टेनेसी नदी को। अगला प्रश्न है, भारत की दामोदर नदी परियोजना किस परियोजना की अनुकृति है? तो ये दोस्तों टेनेसी घाटी की, जो यूएसए में है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व की सर्वाधिक विश्व की सर्वाधिक अवसाद का परिवहन करने वाली दो नदियां कौन सी हैं? तो क्रमशः दोस्तों येलो जो चीन में है एवं गंगा नदी, ये दोस्तों सबसे ज़्यादा अवसाद का परिवहन करने वाली नदियां हैं। उत्तर भारत की अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है तो ये दोस्तों गंगा नदी। ठीक है, मिस्र किसकी देन है? तो मिस्र दोस्तों नील नदी की देन है। अगला प्रश्न है, पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो ये दोस्तों दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो ये दोस्तों कोसी नदी को। अगला प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी कब और किसके कारण हुई थी? तो ये दोस्तों 3 दिसंबर 1984 को मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस के रिसाव के कारण भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। गैस दोस्तों लीक हो गई थी। अगला प्रश्न है आपका, चेरनोबिल दुर्घट परमाणु दुर्घटना कब और किस देश में हुई थी? तो दोस्तों चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना कब और किस देश में हुई थी? तो ये 22 अप्रैल 1986 को कहाँ पर हुई थी? यूक्रेन के चेरनोबिल में। कहाँ? यूक्रेन के चेरनोबिल में हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आपका, थ्री माइल आईलैंड दुर्घटना क्या है? तो दोस्तों यह यूएसए के परमाणु ऊर्जा संयंत्र की सबसे बड़ी दुर्घटना है जो 28 मार्च 1979 पेंसिल्वेनिया में थ्री माइल परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र पर हुई थी। तो थ्री माइल आईलैंड दुर्घटना क्या है दोस्तों? तो यह एक परमाणु संयंत्र ऊर्जा की सबसे बड़ी दुर्घटना है जो 28 मार्च 1979 पेंसिल्वेनिया में थ्री माइल परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र पर हुई थी। अगला प्रश्न है, धारणीय या स्थायी विकास की अवधारणा के सर्वप्रथम प्रतिपादक कौन थे? तो ये थे ब्रटलैंड। कौन थे भाई? ब्रटलैंड। ठीक है, अगला प्रश्न है, स्थायी विकास के निमित्त संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये जोहान्सबर्ग दो हज़ार, जोहान्सबर्ग में 2002 में यानी 2002 में दोस्तों आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है, स्थायी विकास शब्द का पहली बार प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था आपका दोस्तों आईयूसीएन ने। किसने? आईयूसीएन ने अपनी विश्व संरक्षण रणनीति की रिपोर्ट में। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका दोस्तों, अगले प्रश्न से बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ आईयूसीएन का जो फुल फॉर्म है क्या होता है? Intervention union for conservation of nature and natural resources. ठीक है, intervention union for conservation of nature and natural resources. ठीक है, अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न।
द्वितीय विश्व युद्ध सम्मेलन की संख्या किस सम्मेलन को प्रदान की गई? तो जोहान्सबर्ग सम्मेलन 2002 में जो हुआ था उसको प्रदान की गई। अगला प्रश्न है, धारणीय विकास के मुख्य पांच क्षेत्र कौन कौन से हैं? धार्मिक धारणीय विकास के मुख्य पांच क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो ऊर्जा है, जल है, स्वास्थ्य है, कृषि तथा जैविक विविधता। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पादन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो ये दोस्तों सौर, पवन एवं जल विद्युत ऊर्जा। कौन सा भाई? तो क्रमशः सौर हो गया, पवन एवं जल विद्युत ऊर्जा। अगला प्रश्न है, धारणीय विकास किसकी उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है? तो ये दोस्तों प्राकृतिक संसाधन का। किसका? प्राकृतिक संसाधन का। अगला प्रश्न है, भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो ये 1982 में की गई थी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान N double E R I नी N double E R I कहाँ पर स्थित है? ये दोस्तों नागपुर में स्थित है। कहाँ पर है भाई? नागपुर में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम ई पी ए, ठीक है, एनवायरनमेंट अधिनियम दोस्तों पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये छाता विधान, अम्ब्रेला लेजिजेशन, अम्ब्रेला लेजिजेशन। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1987 में। अगला प्रश्न है, रियो प्लस फाइव या पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कब और कहाँ आयोजित हुआ? तो ये दोस्तों 23 से 27 जून 1997 के मध्य में न्यूयॉर्क में। कहाँ? न्यूयॉर्क में हुआ था दोस्तों, तेईस से सत्ताईस जून 1997 में। अगला प्रश्न है, शांत घाटी कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो ये केरल में। कहाँ पर है? केरल में। अगला है, वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों 2 फरवरी को वेटलैंड दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, रामसर सम्मेलन 2 फरवरी 1971 किस संरक्षण से संबंधित था? तो ये किस संरक्षण से संबंधित था? तो ये वनों से। प्रश्न है दोस्तों, भारत में किस राज्य में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? तो ये दोस्तों गुजरात में, क्योंकि दोस्तों समुद्र का किनारा है, इस वजह से सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है। नेक्स्ट है, जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र है, तो ये आनुवांशिक भिन्नता के, किसके? आनुवांशिक भिन्नता के। अगला प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन का कारण है। तो दोस्तों जलवायु परिवर्तन का क्या कारण है? तो हरित गृह प्रभाव, ओजोन परत का क्षरण एवं प्रदूषण। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसके द्वारा की गई थी? तो जोसेफ फोरियन के द्वारा। किसके? जोसेफ फोरियन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, अगला प्रश्न है, 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित यूएन का मौसम परिवर्तन समझौता कब प्रभावी हुआ? तो ये 21 मार्च 1994 को हुआ था। अगला प्रश्न है, कार्बन डाइऑक्साइड का सर्वाधिक उत्सर्जन करने वाला देश कौन सा है दोस्तों? तो ये चीन, यानी सी ओ टू दोस्तों, सी ओ टू का सबसे ज़्यादा उत्सर्जन करने वाला देश है दोस्तों आपका चीन। अगला प्रश्न है, मानव की कौन सी क्रिया, मानव की कौन सी क्रिया जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है? तो ये दोस्तों कृषि। कौन है भाई? कृषि। देखिए दोस्तों पर्यावरण के जो प्रमुख संस्थान है, आइए इनको भी देख लेते हैं। तो दोस्तों नंबर पहला है हमारा कि ओजोन परत मुख्यतः अवस्थित रहती किसमें? तो स्ट्रेटो स्ट्रेटोस्फीयर में। ठीक है, नेक्स्ट है, ओजोन परत पृथ्वी से करीब कितनी ऊंचाई पर होती है दोस्तों? 20 किलोमीटर। यानी पृथ्वी से दोस्तों ओजोन जो परत है इसकी ऊंचाई लगभग 20 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, ओजोन बायोस्फीयर को बचाती किससे? पराबैंगनी किरणों से। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हो सकता है दोस्तों, क्या हो सकता है? तो त्वचा कैंसर। ठीक है, नेक्स्ट है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है। फ्रिजों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो मेफ्रोन, फ्रेयान भी होती है दोस्तों, C F C, chlorofluorocarbon. Next है, वैज्ञानिकों की किस टीम ने सर्वप्रथम अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन क्षेत्र का पता लगाया था? तो ब्रिटिश टीम ने लगाया था भाई। ओजोन परत का निर्माण सर्वाधिक है कहाँ? अंटार्कटिका के ऊपर। नेक्स्ट है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1 जनवरी 1989 किसके रक्षण से संबंधित होती है? संकटग्रस्त प्रजाति से। किससे? संकटग्रस्त प्रजाति से। अगला प्रश्न है, किसने तिब्बत के पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल, ओजोन हेलो का पता लगाया था? तो ये जी डब्ल्यू कैडमूर ने। किसने? जी डब्ल्यू कैडमूर ने। नेक्स्ट है, भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है? तो 21% है। किस राज्य में वनों का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? तो मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में दोस्तों वनों का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में उसके क्षेत्र का अधिकतम क्षेत्र वनाच्छित है? तो ये मिजोरम। भारत के किस राज्य में उसके क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वनाच्छित है? तो मिजोरम। भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो ये दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। वनाच्छादित क्षेत्र सर्वाधिक है कहाँ? पश्चिमी घाट में। कहाँ पर है भाई? पश्चिमी घाट में। अगला प्रश्न है, भारत में मैंग्रोव ज्वारी वन वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है कहाँ? सुंदरवन। नागालैंड के पर्वत क्रमशः बंजर होते जा रहे हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? तो ये झूम कृषि है। क्या है भाई? झूम कृषि। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है। अगला है, विश्व के वन्य जीव भारत में पाए जाते हैं पाँच परसेंट। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक कौन सा जानवर है? तो जायंट पांडा। क्या है? Giant panda. अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तो ये वनोन्मू-, वनोन्मूलन के विरुद्ध था। किसके? वनोन्मूलन के विरुद्ध था। अगला प्रश्न है, विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, National Bureau of Plant Genetic Resources कहाँ पर स्थित है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। विश्व बाघ शिखर सम्मेलन 2010 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो पीटर्स, पीटर्सबर्ग में। नेक्स्ट है, पेड़ पौधे एवं जंतुओं में सर्वाधिक विविधता विशेषता है, तो ये किसकी विशेषता है भाई? तो उष्ण कटिबंधीय आर्द्र वन की। किसकी? उष्ण कटिबंधीय आर्द्र वन की। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 29 जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस। प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था कब? तो 1973 में। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है।
अगला है, भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो एक जिम कार्बेट दोस्तों उत्तराखंड। कौन सा? Jim Corbett Uttarakhand. Betwa park कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये बिहार में। पांच मौसमों का बाग कहाँ स्थित है? तो महरौली के समीप दोस्तों ये स्थित है पांच मौसमों का बाग। अगला है, भारत में हाथी परियोजना की शुरुआत हुई कब? 1992 में भारत में हाथी परियोजना की शुरुआत हुई थी 1992 में दोस्तों। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हेल्पफुल है आपके आप एग्जाम आप व्यू, तो वीडियो को आप अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट है, जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात में। अभ्यारण्य सेंचुरी राइनो के लिए जाना जाता है काजीरंगा। एक सींग वाला गैंडा कहाँ पर पाया जाता है? तो दोस्तों ये पश्चिम बंगाल व असम में पाए जाते हैं। सरिस्का एवं रणथंभौर किस जानवर के लिए संरक्षित है? तो बाघ के लिए। किसके? बाघ के लिए। अगला प्रश्न है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? तो बन्नरघट्टा जैविक उद्यान बेंगलुरु। अगला प्रश्न है, भारत में टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत कितने संरक्षित क्षेत्र हैं? तो 46 हैं। कितने हैं? 46। अगला, पानी कहाँ पर गैस, तरल और ठोस के रूप में उपलब्ध है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है? तो हाइड्रोस्फीयर में। पृथ्वी की कुल सतह में लगभग कितने फीसदी क्षेत्र जलमंडल वाला है? तो 70%। भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी। कौन सा है? Bombay natural history society B N H S. B N H S कहाँ पर है? मुंबई में। दोस्तों इसका फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, पूछा गया है दो बार कई आपके एग्जाम में। नेक्स्ट है, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण बी एस आई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों कोलकाता में स्थित है बी एस आई का मुख्यालय। ठीक है, कहाँ पर है भाई? कोलकाता। दुनिया में रबड़ का सबसे अच्छा उत्पादक और निर्यातक कौन है दोस्तों? तो थाईलैंड। जी हाँ दोस्तों, थाईलैंड रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक भी है और निर्यातक भी है। नेक्स्ट है, भारतीय प्राणी सर्वेक्षण J S Z S I की स्थापना कब हुई थी? तो 1916 को हुई थी। कब हुई थी भाई? 1916 को हुई थी इसकी स्थापना। अगला प्रश्न है, जीवाश्म ईंधन मुख्य रूप से बना होता है तो किसका बना होता है? कार्बन का। पन बिजली किस श्रेणी में आती है? तो ऊर्जा के अच्छे स्रोत में आती है। पन बिजली किस श्रेणी में आती है? तो ऊर्जा के अच्छे स्रोत में। जलता कोयला पर्यावरण में छोड़ता है, क्या छोड़ता है भाई? तो सी ओ टू और सल्फर। क्या छोड़ता है? कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की ऊपरी सतह, ऊपरी परत जो मनुष्य जीवन की मदद करने में सक्षम है को क्या कहते हैं? स्थल मंडल। पृथ्वी की ऊपरी परत जो मनुष्य के जीवन की मदद करने में सक्षम है उसको क्या कहा जाता है? तो स्थल मंडल। वायुमंडलीय दबाव एक के साथ मापा जाता है बैरोमीटर। किससे मापते हैं वायुमंडलीय दबाव? तो बैरोमीटर से। जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण क्या है? तो ये प्राकृतिक आवासीय विनाश। क्या है भाई? प्राकृतिक आवासीय विनाश। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय का सृजन कब किया गया था? तो ये 1985 को किया गया था। कब किया गया था? 1985 को किया गया था। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।